दिवाली 2022 पूजन सामगरी दिवाली पर करे गणेश लक्षनी जी की पूजा पहले से खरीद लाएं ये पूजन सामगरी दिवाली 2022 पूजन सामगरी हिंडू धर्म में दिवाली का काफी अधिक महत्म है पांच दिनों तक चलने वाला इस पर्फ की शुरुवात धंतेरस के साथ हो जाती और समापन भया दूज के साथ हो रहा है दिवाली के महापर्व में मा लक्षनी के साथ साथ कुबेर भगवान को प्रसंद करने के लिए विभिन्द तरह से पूजा करने के साथ उपाय करती है दिवाली के दिन विधिवत तरीके से पूजा की जाती है अगर आप भी मा लक्षमी भगवान गडेश के साथ अन्य देवी देवताओं की पूजा कर रही है तो धन्तेरस के दिन तक पूरी पूजन सामगरी खरीब लाएं जिससे की पूजन के समय किसी भी प्रकार की समस्या उत्पन्न ना हो जानिये दिवाली में की जाने वाली पूजन की पूरी सामगरी दिवाली पूजन सामगरी गणेश जी की मूर्ती लक्षमी जी की मूर्ती मा सरस्वती की तस्वीर चांदी काका सिक्का, फूल, गुलाब एवं लाल कमन, चंदन, सिंदूर, कुमकुम, केसर, पाँच यग्योप्री, चावल, अबीर, गुलाद, हल्दी, सोलर श्रिंगार का सामान, चूडी, मेहंदी, पायल, बिछ्या, काजल, बिंदी, कंगा, पाँच सुपारी, पाँच पान के पत्ते, छोटी इलाईची, लॉंग, मौली या कलावा, फूलों की माला, तुलसी दल, कमल गटे, साबत धनिया, कुशा और दूर्वा, आधा मीतर सफेद कपरा, आधा मीतर लाल कपरा, दीपक, बड़े दीपक के लिए ते, नारियर, पंच मेवा, मखाना, किश्मिश, छुहारा, बादाम, काजु, आधी, गंगाजर, पंचामरित, शेहिद, दूद, शक्कर, दही, गंगाजर, दूद, शुद्ध धी, मौसम के हिसाब से फल, गंणा, सिंघाडे आधी, नैवेद्य, मिठाई, इत्र की शीशी, लकडी की चौकी, पंच, पलफ, बढ, गूलर, पीपल, आम और पाकर के पत्ते, लक्षमी जी और गणेश जी को अर्पित करने के लिए वस्त्र, जल कलश तामबे, मिठी या पीतलका, बही खाता, स्याही की दवा, हल्दी की गाण, खील बताशे, कपूर, जल के लिए लोटा, बैठने के लि आम का पत्ता